हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज इस video में जानेंगे sukha rog क्यों होता है, sukha rog का लक्षण और sukha rog से बचने का घरेलू उपाय। और हाँ, sukha rog को इंग्लिश में रिकेट्स या मराजमस भी कहते हैं। तो चलिए एक एक चीज़ को बारीकी से समझते हैं। सबसे पहले जानेंगे sukha rog क्यों होता है। कम भोजन मिलने पर protein, carbohydrate, calcium, phosphorus, vitamin आदि कई पोषक तत्वों की मात्रा कम हो जाती है। शरीर दुबला पतला हो जाता है और पसली की हड्डियां दिखाई देने लगती है। पसली की हड्डियां ही नहीं बल्कि धीरे-धीरे सारे शरीर की हड्डियां दिखाई देने लगती है। चलिए अब जानते हैं कि sukha rog का क्या लक्षण है। बस लक्षण में यही है कि शरीर की हड्डियां दिखाई देना, हड्डी कमज़ोर होना, शरीर दुबला पतला दिखना, पेट फूलना और उनके शरीर में वृद्धि रुकना, यानी बहुत धीरे-धीरे शरीर में विकास होना। ओके, चलिए अब जानते हैं कि sukha rog से बचने का घरेलू उपाय क्या है। तो देखिए, नंबर वन में है भरपेट भोजन करना। नंबर टू, भोजन में अधिक से अधिक protein, carbohydrate, calcium, phosphorus, vitamin लें। नंबर थ्री, सुबह सुबह सूर्य की रोशनी को तापें। नंबर फोर, उचित मात्रा में सभी पोषक तत्वों को जरूर लें। अब आपका डाउट ये होगा कि पोषक तत्व कौन-कौन होंगे। तो देखिए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, साथ ही जल और रुचांश। यहाँ पर देखिए, चलिए अब जान ही लेते हैं कि कार्बोहाइड्रेट में क्या-क्या आता है। तो चलिए जानते हैं कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। तो कार्बोहाइड्रेट के स्रोत में आता है आलू, शकरकंद, तरबूज, ईख, चावल आदि। अब आता है प्रोटीन के स्रोत, सभी दाल, मांस, मछली, अंडा, बर्फी, मिठाई, दूध आदि। इसके बाद आ जाता है वसा। वसा में सभी तेलें, मांस, मछली, अंडा, दूध, घी, क्रीम, मक्खन आदि। विटामिन, विटामिन में पपीता, आम, गाजर, दूध, मछली का तेल, बादाम, जौ, यकृत, टमाटर, संतरा, अमरूद, हरी मिर्च, नींबू, आंवला, मांस, मछली, अंडा, मक्खन आदि। अब चलिए जानते हैं खनिज लवण के स्रोत। मछली, केकड़ा, आयोडाइज नमक, अदरक, समुद्र उत्पाद, केला, दूध, मिर्च, फ्रेंच बीन, बादाम, पालक, सेब, मड़ुआ, साबुत अनाज, यकृत, अंडा, मूली, शलगम। ये सारी चीज़ें अगर आपको भरपूर मात्रा में मिलती रहे, अगर थोड़ा-थोड़ा भी मिलता है सभी चीज़ें, तो आपका शरीर कभी भी बीमार नहीं पड़ेगा। आप कभी भी स्वस्थ रहिएगा और sukha rog से आप आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। I hope इस video में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है वो आप आसानी से समझ गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।